हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके सामने एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहा हूँ जो इस साल के sample papers में दिया गया है 23-24 के। देखने में बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन लगता है, लेकिन मैं आपको छोटे-छोटे स्टेप्स में इसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा ताकि आपको बिल्कुल कायदे से ये क्वेश्चन क्लियर हो जाए और आप इस टाइप के कोई भी प्रॉब्लम फ्यूचर में आए ना तो आप उसको यूँ करके अटेम्प्ट करके सॉल्व कर सकते हो। आइए क्वेश्चन को समझते हैं। Students, please comment on this video and subscribe our channel. Do like and share this video to your friends so that they can also benefit from it. तो हमें एक क्वेश्चन दिया गया है, क्या कहता है ये question? Two water taps together can fill a tank in nine three by eight hours. तो एक tank है, उसमें दो पाइप लगे हुए हैं। ये डायग्राम दिया नहीं गया है, लेकिन मैंने इसका डायग्राम रिप्रेजेंट किया है ताकि आपको ये ग्राफिकली क्लियर हो जाए क्वेश्चन। तो एक tank है, उसके ऊपर दो water tap लगे हुए हैं, दोनों मिलके उस tank को nine three by eight hours में fill करते हैं। ये हमें क्वेश्चन में दिया गया है। नाइन थ्री बाई एट क्या हुआ? एट नाइन ज़ा seventy two, seventy two plus three seventy five, यानी seventy five by eight hours में fill करते हैं। फ्रैक्शन में देने से क्वेश्चन कॉम्प्लिकेट हो जाता है, तो उसको देख के डरना मत, सिर्फ कॉन्सेप्ट को पकड़ने की कोशिश करना। अगर आपने वो पकड़ा तो बाकी सब वैल्यूज हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The tap of larger diameter takes ten hours less than the smaller one to fill the tank separately. तो जो लार्जर डायमीटर यानी बड़ा जो डायमीटर का पाइप है वो 10 घंटे कम लेता है किससे? जो छोटे डायमीटर का पाइप है उससे। यानी कि कहने की कोशिश क्या हो रही है, जितना टाइम छोटे पाइप से लगता है tank को भरने में, उससे 10 घंटे कम लगते हैं बड़े पाइप से भरने में, ठीक है। ये कहने की कोशिश है इस लाइन की। The tap of larger diameter takes 10 hours less than the smaller one to fill the tank separately. तो जो बड़ा पाइप है या बड़े डायमीटर का पाइप है वो 10 घंटे कम ले रहा है छोटे वाले पाइप के भरने से, ठीक है। Find the time in which each tap can separately fill the tank. अब देखो यहाँ पर उन्होंने ये आपसे पूछा कि दोनों tap अलग-अलग कितने घंटे में वो tank fill करेंगी, यानी दोनों की कैपेसिटी हमें निकालनी है कि दोनों की इंडिविजुअल कैपेसिटी क्या है। पहले उन्होंने हमें साथ-साथ की कैपेसिटी दी कि दोनों मिलकर कितने घंटे में fill कर रहे हैं। फिर उन्होंने एक रिलेशन दिया दोनों पाइप का कि एक जो पाइप है वो दूसरे से कितना घंटे कम ले रहा है, ठीक है। यानी कि इनमें दोनों में मिलाने से हमें कुछ रिलेशन मिलेगा, कुछ इक्वेशन मिलेगी और उन इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो हमारी अलग-अलग वैल्यूज निकल आएँगी। तो ये हमारा एक बहुत अच्छा क्वेश्चन Quadratic Equation का या Polynomial का। तो इक्वेशंस हम बनाएँगे और इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर निकलेगा। आइए सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब देखो कॉन्सेप्ट समझो, अगर मेरा एक पाइप है, ठीक है, tank में एक पाइप है जो इसका डाया छोटा है, तो जो छोटा डाया होगा, मान लो कि वो एक्स घंटे ले रहा है, ठीक है, fill करने में, तो जो मैंने बड़ा पाइप लगाया तो बड़ा पाइप में टाइम ज्यादा लगेगा या कम लगेगा, सोच के बताओ। अगर छोटा डायमीटर का पाइप है उसमें एक्स घंटे लग रहे हैं या कोई समय लग रहा है, ठीक है, तो जो बड़ा पाइप होगा उसका चूँकि मुँह बड़ा है, उससे ज्यादा पानी निकल रहा है, सेम टाइम में जो छोटे मुँह वाला पाइप है वो जितना पानी निकालेगा, बड़ा पाइप जो होगा वो उतने ही टाइम में ज्यादा पानी निकाल देगा, क्योंकि उसका डायमीटर बड़ा है। जब वो ज्यादा पानी निकालेगा तो वो tank को भरने में कम समय लगेगा उसके अंदर, ये लॉजिकली है। तो जो हमारा छोटे मुँह वाला जो पाइप होगा वो ज्यादा समय लगाएगा और जो बड़े मुँह वाला पाइप होगा वो कम समय लगाएगा। ये लॉजिक तो हमारा बिल्कुल ठीक है। ओके, तो अगर हमारा यहाँ पर स्मॉलर पाइप एक्स घंटे ले रहा है तो जो बड़ा पाइप होगा वो कितना ले रहा है, एक्स माइनस टेन। क्यों ले रहा है? क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि वो दस घंटे कम लेता है, ठीक है ना। आइए इसको अब हम इक्वेशन में रखने की शुरू करते हैं। हमारा जो छोटे मुँह का पाइप है, स्मॉलर डायमीटर का जो पाइप है, वो एक्स घंटे ले रहा है, तो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है the tap of larger diameter takes ten hours less than the smaller one to fill the tank separately. तो इसलिए हमारा जो टाइम होगा लार्जर पाइप का वो कितना हो जाएगा, एक्स माइनस टेन आवर्स, ठीक है। ये बहुत समझने का पॉइंट है, इसलिए मैं इस पॉइंट पे इतना एम्फेसिस कर रहा हूं, इसको आप ध्यान से समझ लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। tank का वॉल्यूम अगर हम मान लेते हैं वी लीटर है, पूरी जो कैपेसिटी है वी फॉर वॉल्यूम, तो वी लीटर है अगर पूरा, तो अब इंडिविजुअली निकालने की कोशिश करते हैं कि वॉल्यूम जो स्मॉलर पाइप लेगा, अब समझो वी लीटर को भरने में छोटे पाइप ने लिए एक्स घंटे, ठीक है, तो वो एक घंटे में कितना लीटर भरेगा, या उल्टा पकड़ते हैं कि छोटे पाइप ने एक्स घंटे में भरा वी लीटर, ठीक है, तो वो एक घंटे में कितना लीटर भरेगा, वी बाई एक्स। ये क्लियर है? फिर से बोलता हूं, अगर छोटे पाइप ने एक्स घंटे में भरा वी लीटर, यानी पूरा tank भरने में उसे एक्स घंटे लग रहे हैं, तो एक्स घंटे में उसने भरा वी लीटर, तो एक घंटे में कितना भरेगा, वी बाई एक्स। ये क्लियर है? तो ये हमारा निकला छोटे वाले पाइप का वॉल्यूम एक घंटे का। इसी तरह से जो लार्जर वाला पाइप होगा वो x माइनस टेन घंटे में वी लीटर भर रहा है, पूरा tank को भरने में x माइनस टेन घंटे लगा रहा है, तो एक घंटे में कितना भरेगा, v upon x minus ten, ठीक है। ये हमने दोनों की एक घंटे में कितना वॉल्यूम वो fill कर रहे हैं ये निकाल लिया, ठीक है। अब देखो दोनों पाइप की हमने एक एक घंटे की कैपेसिटी निकाल ली। अगर हम इन दोनों पाइप को एक साथ खोल दें तो एक घंटे में वो कितना पानी भर देंगे, जो पानी छोटे वाले पाइप ने एक घंटे में भरा प्लस जो पानी बड़े वाले पाइप ने एक घंटे में भरा। अब हमने दोनों की वैल्यूज निकाल ली हैं।
छोटे वाले ने कितना पानी भरा था? V by x litre और बड़े वाले ने कितना भरा था? V upon x minus ten litre. दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा क्या निकलेगा? कितना पानी हमारा दोनों पाइप का मिलके एक घंटे में भर जाएगा। वो कितना हो गया? V upon x plus v upon x minus ten. इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। एलसीएम आ गया x into x minus ten, ऊपर आ गया v into x minus ten और प्लस v into x, ठीक है, v common ले लेंगे तो आ जाएगा v into two x minus ten upon x into x minus ten. ये इतना लीटर एक घंटे में दोनों पाइप ने मिलके भरा, ठीक है। अब समझो v into two x minus ten upon x into x minus ten, जो भी ये वैल्यू है, समझो ये a वैल्यू है, तो इतना लीटर पानी एक घंटे में भरा, तो जो पूरा v लीटर है, पूरा tank भरने में उन्हें कितना टाइम लगेगा, ठीक है। इस पूरे फ्रैक्शन को कुछ a मान लेते हैं क्योंकि पूरा बोलने में टाइम लग रहा है, तो मैं कहता हूं ये a लीटर है, तो a लीटर भरने में एक घंटा लग रहा है, तो v लीटर भरने में कितना टाइम लगेगा? One into v upon a, ठीक है ना। तो अब हम इसमें वैल्यू पुटअप कर देते हैं तो क्या हो जाता है, वन इंटू वी ऊपर और ए की वैल्यू क्या हो गई, v into two x minus ten upon x into x minus ten, ठीक है। इसको सॉल्व किया, डिनोमिनेटर था वो ऊपर पहुंचेगा, x into x minus ten, v v cancel हो गए तो नीचे क्या बचेगा, टू एक्स माइनस टेन। तो इतना हमारे घंटे लगेंगे v लीटर का tank भरने में जब दोनों पाइप एक साथ चल रहे हैं तो, ठीक है। अब हमें क्वेश्चन में क्या है, जो टाइम हमारा निकला वो क्या निकला, x into x minus ten upon two x minus ten, ठीक है। लेकिन हमें क्वेश्चन में एक सेकंड कंडीशन भी दी हुई है। अब क्वेश्चन के साथ चलते हैं। तो दोनों पाइप मिल करके उसे कितने घंटे में भरते हैं, nine three by eight hours में और seventy five by eight hours में, ठीक है। ये हमें क्वेश्चन के शुरू में दिया हुआ था। तो अब हम इन दोनों को इक्वेट कर देते हैं, इस इक्वेशन को हम सॉल्व करते हैं तो हमारा क्या निकलता है, ऊपर हो गया x square minus ten x into eight equal to seventy five into two x minus ten. इसको हमने फर्दर सॉल्व किया तो हमारा निकला eight x square minus two thirty x plus seven fifty is equal to zero. इसको हमने फर्दर सॉल्व किया तो हमारा निकला eight x square minus two hundred x minus thirty x plus seven fifty is equal to zero और x minus twenty five into eight x minus thirty is equal to zero, ठीक है। यहां तक क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? अगर मैं बहुत फास्ट चलाऊं तो इस वीडियो को रिवाइंड करके फिर से सुन लेना, कोई भी स्टेप अनक्लियर मत छोड़ना, समझ के चलना। आगे नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। तो अब इसको हमने फर्दर सॉल्व किया तो हमारा x की क्या वैल्यू निकली, 25 और 15 बाई फोर, थर्टी बाई एट है तो थर्टी बाई एट को हमने सॉल्व किया तो 15 बाई फोर, तो हमारी दो वैल्यूज निकल आई, ठीक है।
ओके, अब हमें निकालना क्या था? हमसे पूछा गया था कि दोनों पाइप अलग अलग कितना टाइम लेंगे। अब हमारा x की वैल्यू तो निकली, लेकिन हमें दोनों की निकालनी है, एक की नहीं निकालनी। यहाँ पर हमारा आंसर खत्म नहीं होता। नॉर्मली x निकाल के आप क्वेश्चन को खत्म कर देते हो कि हाँ जी निकल गई, थैंक यू वेरी मच, पर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, उन्होंने दोनों पाइप की इंडिविजुअल सेपरेटली कितने टाइम में fill करेंगे ये पूछा है। तो अभी हमारा x निकला है, x माइनस टेन नहीं निकला, तो हम दोनों को लेते हैं एक एक करके। अगर हम x को लेते हैं 25 तो x माइनस टेन क्या हो जाएगा 15, ठीक है। अगर हम x को लेते हैं 15 बाई फोर तो x माइनस टेन क्या हो जाएगा 15 upon four minus ten which is equal to minus twenty five by four. अब ये क्या है, ये टाइम है, क्योंकि हम यहाँ पे x और x माइनस टेन क्या ले रहे हैं, हम लोग hours में ले रहे हैं, वो टाइम है, क्योंकि टाइम कभी भी माइनस में नहीं हो सकता। Minus twenty five by four is negative number, time कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, इसलिए x is not equal to fifteen by four, ये वैल्यू को हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते। We will take only x is equal to twenty five which is the time taken by smaller pipe, ठीक है। और अगर x 25 है तो x माइनस टेन की वैल्यू 15 होगी, जो लार्जर पाइप ने टाइम लिया। तो इस तरह से हमारे दोनों की इंडिविजुअल कितना टाइम लेंगे, ये जो क्वेश्चन में पूछा गया था, हमारे दोनों वैल्यू निकल आती हैं, यानी स्मॉलर पाइप ने लिया 25 hours और लार्जर पाइप ने लिया 15 hours. इति समाधानम। बोर्ड के एग्जाम्स में स्टेप बाय स्टेप इस क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे, इसके लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट करना, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां पर आपको ये question step by step method में लिखा हुआ है। अगर आप उसे सीख लोगे प्रॉपरली लिखना तो आपके बोर्ड में full marks आने की गारंटी है। Word problems पर अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता या डर लगता है तो आप उसको खूब मास्टरी करो, खूब प्रैक्टिस करो बच्चे, ताकि आपका उससे डर निकल जाए, आपकी उस पर ग्रिप आ जाए। उसके लिए लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, आप खूब प्रैक्टिस करना। और इस टॉपिक के ऊपर खूब सारे उसमें questions step by step method में और वीडियो सॉल्यूशंस दोनों दिए हुए हैं, ताकि आप खूब प्रैक्टिस कर लेना। पास्ट ईयर के क्वेश्चंस के हमने केस स्टडीज भी आपको दी हुई हैं, वीडियो सॉल्यूशंस दिए हैं, स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशंस दिए हुए हैं, उनको भी विजिट करना, उसके भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है।
Student, this is the end of today's session. While we plan for next class, you go out with your friends, chill out and have fun. Bye bye.